हे गाइस, कैसे हो आप लोग। मैं आ गया हूँ और एक वीडियो लेकर Addicted Youtube चैनल के लिए। तो मेरे पास है oneplus Nord Ce 4 और इस वीडियो में मैं डिस्कस करूंगा क्या मैं प्रॉब्लम फेस किया इस फ़ोन को लेके, और ये जो प्रॉब्लम है बहुत लोग फेस कर रहा है और एक कंसिस्टेंट प्रॉब्लम है और एक बड़ा प्रॉब्लम भी हो सकता है इस फ़ोन का। तो डेफिनेटली अगर आप oneplus Nord Ce 4 खरीदने वाले हो या खरीदना चाहते हो तो मेरा जो एक्सपीरियंस है और जो प्रॉब्लम मैंने फेस किया हो ये अगर आप जानेंगे तो बहुत जल्दी आपको समझ में आ जाएगा ये फ़ोन लेना चाहिए या नहीं, या फिर क्या आपका डिसीजन होगा इस फ़ोन के बारे में। तो अगर आपको tech related tips and tricks चाहिए तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, क्योंकि मैं ऐसा वीडियोस लाता रहता हूँ चैनल पे। तो सबसे पहले ये जो फ़ोन है इसमें बहुत सारे बढ़िया फीचर्स है और सारे के सारे जो ऑप्शंस दिए गया है इस फ़ोन का वो बहुत आपका काम में आने वाला है। और सबसे बढ़िया जो चीज़ मुझे लगा इसका कैमरा, और डेफिनेटली इसमें जो आपका फ़ोन का चार्जिंग दिया गया है वो चार्जिंग का जो स्पीड है वो मुझे बहुत ही अच्छा लगा, और 100 वाट का चार्जर इसमें इंक्लूडेड रहता है और इसके लिए फ़ोन का जो चार्जिंग स्पीड है बहुत ही बेहतर हो जाता है। और मैं कुछ कैमरा सैम्पल्स भी आपको दिखा देता हूँ ताकि आपको समझ में आ जाए कितना अच्छा फ़ोटोज़ आता है इसमें। इधर में एक फ़ोटो मैंने लिया था रिसेंटली, आप देख सकते हो फ़ोटो का डिटेल बहुत ही अच्छा आया है और बैकग्राउंड ब्लर भी बढ़िया आया है, आप देख सकते हो। और ये जो फ़ोटो है पूरा पोर्ट्रेट मोड पे मैंने क्लिक किया था। और एक फ़ोटो इधर पे देख सकते हो आप लोग, और फ़ोटो का डिटेल बहुत ही अच्छा है और बैकग्राउंड ब्लर भी अच्छा है। तो कैमरा के मामले में बहुत ही अच्छा कैमराज आपको मिलेगा इस फ़ोन में। चार्जिंग 26 मिनट्स के अंदर हो जाता है 0 टू 80%, तो बहुत फास्ट चार्जिंग आपको मिल जाएगा। सब कुछ अच्छा है। ऑक्सीजन ओएस 14 आता है, बहुत फास्ट और रिस्पॉन्सिव यूआई है, साउंड का क्लैरिटी भी बढ़िया है और डेफिनेटली कॉल क्वालिटी और कॉल रिसेप्शन को लेकर कोई प्रॉब्लम फेस नहीं किया। लेकिन सबसे बड़ा प्रॉब्लम जो फेस कर रहा हूँ इस फ़ोन में, वो प्रॉब्लम सारे लोग फेस कर रहे हैं और वो प्रॉब्लम है 5G plus network को लेके। और 5G plus आपको अगर इस फ़ोन यूज़ करते हो तो आप कमेंट में बता सकते हैं आ रहा है कि नहीं, क्योंकि मेरा फ़ोन में 5G plus नहीं आ रहा है और बहुत दिन से मैं ये फ़ोन को यूज़ कर रहा हूँ, बहुत कुछ कर लिया, बहुत नेटवर्क चेंज कर लिया, लेकिन 5G plus network इस फ़ोन में नहीं आता है। और मैं जो सिम यूज़ करता हूँ वो सिम जियो का है, जियो में ही मैं 5G network enable करके रखा हूँ। जब भी मैं मोबाइल डेटा ऑन करता हूँ, मैं एक चीज़ इस फ़ोन में देखता हूँ कि मोबाइल डेटा ऑन करने के कुछ देर बाद इसमें नेटवर्क आता है और नेटवर्क आने के बाद ये कभी-कभी 4G हो जाता है जब नेटवर्क नहीं रहता है, और 5G में अगर रहता है तो 5G ही दिखाता है, 5G plus नहीं आता। आपको मैं डिफरेंस बता देता हूँ 5G plus और 5G का। 5G plus होता है एक enhanced version of 5G network, जो आपका स्पीड बहुत ज़्यादा इंक्रीज कर देता है। स्पीड मतलब नेटवर्क स्पीड के बारे में बात कर रहा हूँ।
और ये लिमिटेड एरिया कवरेज में रहता है। जैसे 5G plus अगर इस फ़ोन में एनेबल्ड होगा तो बहुत कम डिस्टेंस तक सीमित रहता है 5G plus network, लेकिन स्पीड बहुत बढ़िया आता है। और 5G जो होता है वो ज़्यादा डिस्टेंस तक जाता है आपका कवरेज और स्पीड थोड़ा 5G plus से कम होता है। तो मैं जब भी इसमें मोबाइल डेटा ऑन करता हूँ, आप देखेंगे कि इसमें जो नेटवर्क आएगा वो आइदर 4G आएगा या फिर 5G आएगा। फ़िलहाल मेरा इधर पे नेटवर्क उतना अच्छा नहीं है, तो आप देख सकते हो 4G आ रहा है, लेकिन मैं जब बाहर निकलूंगा ये 5G में ही आता है, 5G plus नहीं आता है। तो ये जो इशू है ये मैं फेस कर रहा हूँ OnePlus Nord Ce 4 में। और स्पीड के मामले में भी मैं थोड़ा देखा हूँ 5G में थोड़ा कम स्पीड आता है 5G plus से। मैं इसके पहले नथिंग का फ़ोन यूज़ करता था, नथिंग फ़ोन में 5G plus network आता था और उसका नेटवर्क का जो स्पीड था, इंटरनेट स्पीड, वो भी थोड़ा मुझे लगता है ज़्यादा था इस फ़ोन से, लेकिन उतना भी आपको ज़्यादा परेशानी नहीं होगा क्योंकि 5G में भी बहुत अच्छा स्पीड्स आता है, हालांकि थोड़ा ही ज़्यादा आता है 5G plus में। और डेफिनेटली ये यूजेबल है आपका, कोई भी अगर फेसबुक या सोशल मीडिया नेटवर्क सब ओपन कर रहा हो बहुत जल्दी ओपन हो जाएगा 5G network में भी, तो उतना परेशानी आपको नहीं होगा। और एक चीज़ मैं नोटिस किया, नथिंग फ़ोन वन में जो कॉल क्वालिटी का नेटवर्क रिसेप्शन है उसमें मुझे बहुत परेशानी होता था कभी-कभी, जहाँ पर लो नेटवर्क आता था, कॉल्स अच्छे से लगता नहीं था और कॉल्स सुनाई नहीं देता था। लेकिन oneplus में थोड़ा मुझे नेटवर्क का जो रिसेप्शन है वो ज़्यादा लगा और अच्छे से कॉल्स को कनेक्ट हो जाता है, कॉल्स अच्छे से मैं ले पाता हूँ इस फ़ोन में और बहुत फास्ट और रिस्पॉन्सिव भी है यूआई। तो मैं बहुत कुछ ट्राई किया इसमें 5G plus network लाने के लिए और इसके लिए मैंने एक्चुअली नेटवर्क सेटिंग्स में भी चेक किया। जैसे मेरा कॉलिंग के लिए जियो यूज़ होता है और इंटरनेट के लिए भी जियो यूज़ कर रहा हूँ। तो इधर पे कुछ ऑप्शन मिलेगा ऑटो स्विच डेटा सिम, जो मैंने ऑफ करके रखा हूँ, और आपको मोबाइल डेटा ऑन करने के बाद इधर पे एक चीज़ मोर सेटिंग्स में अगर आप जाते हो तो स्मार्ट 5G बोल के एक ऑप्शन रहता है, तो इसको मैं एनेबल करके रखता हूँ। अगर स्मार्ट 5G बंद कर देता हूँ, जहाँ पे मुझे 5G network नहीं है उधर पे कोई भी नेटवर्क नहीं आएगा, जो कि बढ़िया प्रॉब्लम हो सकता है। इसीलिए मैं स्मार्ट 5G enable करके रखा हूँ ताकि नेटवर्क अगर 5G का नहीं मिल रहा है तो 4G में शिफ्ट हो जाए। और डेफिनेटली और थोड़ा ऑप्शंस आपको मिलेगा, जैसे मैं अगर सिम में क्लिक करूँ, इधर पे मुझे ऑप्शंस मिलता है वाईफाई कॉलिंग का, इसको आपको एनेबल करके रखना पड़ेगा। डेटा रोमिंग भी एनेबल करके रखिए। और प्रेफर्ड नेटवर्क में मैं इसमें सिलेक्ट करके रखा हूँ five G, four G, three G, two G. तो ये वाला मुझे ज़्यादा प्रेफर्ड लगा सेकंड वाले से। तो मैं सारे के सारे ऑप्शंस सिलेक्ट करके रखा हूँ, लेकिन 5G का नेटवर्क नहीं आ रहा है। और मैं ये प्रॉब्लम मेरा फ्रेंड से भी वेरीफाई किया था, उसको भी सेम प्रॉब्लम हो रहा है इस फ़ोन में। तो देखते हैं oneplus इसको फिक्स करते हैं या नहीं नेक्स्ट अपडेट में। अगर फिक्स कर देता है तो बहुत बढ़िया है, अगर फिक्स नहीं होता है तो हम लोगों को 5G network speed से ही काम चलाना पड़ेगा। लेकिन सारे का सारे चीज़ अच्छे से हो रहा है 5G में भी। डाउनलोड स्पीड उतना कम नहीं होता है, डाउनलोड्स अच्छे से ही हो जाता है। तो मुझे नहीं लगता बहुत बड़ा इशू होने वाला है। लेकिन अगर आप बहुत फास्ट डाउनलोड चाहते हैं या फिर आप इको इंटरनेट स्पीड और भी अच्छा चाहिए फ़ोन में, तो ये वाला इशू आपको देखने के लिए मिल सकता है OnePlus Nord Ce 4 में। तो डेफिनेटली ये वाला एक इशू आपको ध्यान में रखना होगा अगर आप ये फ़ोन खरीदना चाहते हैं या फिर आप ये फ़ोन खरीद लिए हो। तो यही बोल के मैं इस वीडियो को एंड करना चाहूँगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, क्योंकि मैं ऐसा वीडियोस लाता रहता हूँ चैनल पर। तो आज के लिए बस इतने। आप।